हाई गाईज, वेरी वार्म वेलकम डॉल अफ यू, आज वीडियों बात करूँगा मैं जॉन कीट्स की एक पोएम, A Thing of Beauty के बारे में पोएम को स्टाट करने से पहले थोड़ा सा हम पोएट जॉन कीट्स के बारे में जान लेते हैं कि ये कौन थे, जॉन कीट्स इंग्लैंड में पैदा हुए थे और एक रोमेंटिक पोएट थे, रोमेंटिक पोएट कौन होता है रोमेंटिक पोएट वो होता है जो नेचर की ब्यूटी को डिस्क्राइब करता है जो nature है, कुदरत है, इसकी beauty को बहुत अच्छे से describe करता है ठीक है, और detail में describe करेगा, imagination का use करेगा तो ये होता है romantic point, इसके साथ ही साथ जो John Keats थे ये love के बारे में काफी लिखते थे, और life में जो loss होता है loss in the sense मान लिजे आपका कोई बहुत करीबी इनसान है वो आपकी life में नहीं रहा, ठीक है, या किसी आपके बहुती close one की death हो जाती है तो ये जो loss होता है life में, ये जो suffering है, इसके बारे में भी काफी लिखते थे अब जो John Keats थे, इनकी जो training हुई है, वो हुई थी as a surgeon बढ़ने के लिए लेकिन बीच में इनोंने जो training थी अपनी उसको छोड़ दिया, इनको interest जादा poetry में था तो ये फिर poet बनने के रास्ते पे चले गए, और काफी अच्छी इनोंने poems लेगी, worldwide famous है आज की date में लेकिन majorly, जो इनको fame मिला है, वो उनकी death के बाद मिला बहुत लंबा नहीं जी पाए, around 25 साल के असपासीन की life थी, short life थी, लेकिन बहुत ही impactful life थी क्योंकि literature की दुनिया में इनका बहुत बड़ा नाम है तो ये तो मैंने हलका साब को एक brief over view दिया, जॉन की उच के बारे में अब थोड़ासन की जो poem है, इसको हम पढ़ लेते हैं, अब ये जो poem है, I think of beauty ये एक बहुत बड़ी poem, एंडी मियॉन, उसका छोटा सा पार्ट है, उसमें से ली गई है ठीक है, ये उस बड़ी poem का एक excerpt है, excerpt मतलब होता है, एक बड़ी जिसका छोटा सा पार्ट निकाल ले रहा जैसे मारी जे बुक है, बुक में से आपने दो पेज निकाल लिये, इस तो आदा समझ लो तो एक बड़ी poem थी, एंडी मियॉन, उसमें से एक छोटा सा पार्ट निकाल लिया है तो ये वाला जो पार्ट है, इसी से poem है, जो आपके course में है, A Thing of Beauty अब मैं इस poem को line by line आपको बताऊंगा, ध्यान सुनिएगा, अच्छी poem है बहुत पहली line, A Thing of Beauty is a Joy forever जो चीज beautiful होती है, ठीक है, उससे हमको हमेशा खुशी मिलती रहती है जैसे कि माली जी आपने देखा होगा, कभी आप पहाडों बजाते हैं, छुटियां में गएरा होती हैं, तो हम पहाडों बजाते हैं या फर आपने का हम सी साइड पर जाते हैं, हम समुंदर को देखते हैं, ठीक है, या आप देखिए, रात को और कभी आप ऊपर चांद को देखते हैं तो ये सब क्या है, क्योंकि जो poet है John Keats, में लिए हम पे ब्यूटी ना, नेचर से refer कर रहा है नेचर के बारे हम बात करेगा बार बार, जब ये बात beauty की कर रहा है, तो नेचर की चीज़ों के बारे हम बात करेगा तो यह बोल रहा है इस तरह की जो चीज़े होती है नेचर की जो beautiful चीज़े है यह हमेशा जब भी हम उनको याद करते हैं तो हमारे अंबर joy आता है हम बहुत खुश हो जाते है Its loveliness increases It will never pass into nothingness ताकि जैसे से time बीटता है ठीक है उस चीज़ की loveliness भढ़ती जाती है और वो चीज़ कभी भी खतम नहीं हो सकती वो चीज़ जो beauty की है उसकी loveliness भढ़ती जाती है और वो चीज़ कभी खतम नहीं हो सकती अब इसको आप ऐसे भी समझ सकते हो मान लीजे आप 10-12 साल की एज में कहीं पिकनिक बनाने गए थे पाड़ों पे ठीक है अब मान लीजे आप 25 साल 30 साल के हुए और जब भी आप उन मेमरी पो याद करेंगे तो आप खुश हो जाएंगे और वह जो ब्यूटी होती है बहुत इंपक्ट रखती है ठीक है आपको हमेशा वह मेमरी आपके अंदर रहेंगी और आपको हमेशा याद रहेंगी इसलिए वह इस एक तरह से कह रहा है कि यह जो ची बावर का मतलब होता है एक पेड़ की चाया तो कह रहा है यह जो beauty की चीजे है यह जो beautiful चीजे है यह हमाले क्या बना देती है एक पेड़ की चाया बना देती है जैसे एक पेड़ चाया बनाता है ऐसी हमाले चाया बना देती है और पेड़ की छाय के नीचे क्या करते हैं ठीक है हम relax करते हैं तो इसी तरह से वो कह रहा है relax कैसे करेंगे अब आगे बता रहा है and a sleep full of sweet dreams and health and quiet breathing ये जो beautiful चीजें हैं ये एक हमार लिए पेड़ की छाया बना देंगी ठीक है और हम इसके नीचे बैटके relax करेंगे अच्छी नीद लेंगे और हम बहुत अच्छे-च्छे sweet dreams लेंगे ठीक है ये मतलब है फिर वो आई कहता है therefore on every morrow are we resting a flowery band to bind us to the earth morrow का मतलब होता है morning और resting का मतलब होता है जैसे आप fullo की माला बनाते हो ना जो आप माला बनाते हो ठीक है उसको ऐसे बुनते हो fullo की माला को इसको रेथिंग बोलते है तो कहता है कि हर सुबह ये beauty वाली जो चीज़े हैं ये हमारे लिए ना एक fullo की माला बनके आती है fullo की माला माला बनके आती है और हमें जीने की वज़े देती है जो beauty है वो हमें सुबह उठने की वज़े देती है ताकि हम motivate होके अपने दिम को अच्छे से जी पाएं ऐसा poet क्यों किया रहा है दिखते है वो कहता है despite of despondence of the inhuman dearth of noble natures of the gloomy days of all the unhealthy and darkened ways despondence का मतलब होता है suffering ठीक है वो कहता है despite the fact कि दुनिया में बहुत suffering है कहता है suffering बहुत है problems बहुत सारी है tension है stresses बहुत सारी है बहुत सारी tension है बहुत साही suffering है और साथी साथ वो ये भी बोलता है कि दुनिया में जो अच्छे लोग है इनकी कमी है, अच्छे लोगं कमी है, क्योंकि जब ये इसने लिए वर्ड बोला है, डर्थ of noble nature, डर्थ मतलब होता है कमी, वो कहता है जो अच्छे लोगं की दुनिया में कमी है और दुनिया में suffering बहुत है, pain बहूत है, बड़ इसके बावजूद भी, ये हम life को कैसे फिर हम जीते हैं motivate कैसे रहते हैं beauty की वज़े से अब connect कर पाऊगे वो क्यों बोल रहा था कि पिछले lines में कि सुबह उठके ये beauty हमारे ले एक फूलों की माला बन के आती है क्योंकि वो कह रहा है life में बहुत सारी pain होने के बाद suffering होने के बाद life में वो कहता है अच्छे लोग कम है ठीक है और suffering है pain है लेकिन उसके बावजूद भी हमें जो जीने का motivation है वो किस से मिलता है वो beauty से मिलता है क्योंकि हर सुबह beauty एक फूलों की माला की तरह बन के आती है ताकि हम अपनी life को अच्छे से जी पाए despite all the pain and suffering despite all the gloomy days मतलब जो dark days आते है life दुनिया में darkness है उसके बावजूद भी यही चीज हमें motivate करती है beauty ही हमें motivate करती है कि जो हमारा जो dark time है हम इस time को bear कर पाए उस dark वाले time में मतलब उस खराब time ही हर पाए strength कहां से आगी वो beauty से आती है तो बोलता है yes in spite of all some shape of beauty moves away the Paul from our dark spirit Paul मतलब होता है वही खराब time तो फर बात वही रिपीट कर रहा है कि कितनी भी suffering हो कितना भी pain हो life में कितनी भी darkness हो despite all this यह होने के बावजूद भी suffering होने के बावजूद भी pain होने के बावजूद भी beauty हमें आगे life में push करती है आगे बढ़ने के लिए हमें motivation चाहिए होगा कैसे बढ़ेंगे हम आगे वो हमें beauty से मिलता है ठीक है तो beauty को ले को आप देखेंगे एक तरह से आपको असा लेगा ब्यूटी को बहुत ज़्यादा glorify कर रहा है पड़े ध्यान रखिए का है आप मतलब beauty का किस से है nature की beauty से ठीक है अब बताएगा आगे बताता है कि beauty से मतलब क्या अब यहां clear करता है वो इस line में such as sun, the moon trees old and young sprouting a shady moon अब किस की beauty बताता है वो कहता है sun की, sun की beauty, moon की beauty जो पेड़ है, पुराने, नए, उनकी beauty sprouting का मतलब क्या है जैसे आपने लिखा हो चने होते है चने को अगर आपको भिगो दो तो अगले दिन सुबह sprout करते हैं ठीक है ऐसे अंकुरेत हो जाते है, food जाते है तो वो कह रहा है, कि यह जो चीजे है sun, moon, trees इनकी beauty एक तरीके से हमारे लिए वर्दान बन के आई है ठीक है, यह लिखा ना, shady, moon एक तरीके से हमारे लिए वर्दान, moon मतलब वर्दान वर्दान बन के निकल के आती है तो यहाँ पर हमें साफ सम देखाई दे रहा है उसका मतलब beauty का, natural beauty से फिर आगे गहता है, for simple sheep and such are daffodils with the green world they live in अफर और बता रहा है, और कौन कौन से चीजे beautiful है वो कहता है, एक sheep जो एक sheep है sheep, daffodils ठीक है, तो इन, जो daffodils flowers होते है इनको भी बता रहा है, यह चीजे beautiful है और बोलता है, and clear rills rills मतलब होता है, छोटी-छोटी नदिया ठीक है, small rivers and clear rills, that for themselves a cooling covert ठीक है, make against the hot season, वो कहता है नदिया होती है, छोटी-छोटी नदिया ठीक है, उनमें भी beauty है, जब नदिया निकलती है, छोटी-छोटी, कब गर्मी के टाइम पे, ठीक है, hot season तो उसके side में, यहाँ पर जो word यूज किया, covert, covert का मतलब होता है, नदि के side में, छोटी-छोटे, आपने देखाऊगा पेड होते है, ठीक है और साथी-साथ यह भी बोलता है, जब river जब जाती है, वोग छोटी-छोटी-डिवर, तो वो एक cooling effect करती है, घर्मी में एक cooling effect करती है, ठीक है साइड के जो पेड होते हैं, वो शेड्स देते हैं, तो से cooling effect आता है, तो वो चीज बहुत उसको beautiful लगती है, उसको बहुत fascinate करती है, तो तो डिस्क्राइब कर रहा वह बूलता है दा मिड फोरेस्ट ब्रेक जिच विद आ स्प्रिंखलिंग ओफ फियर मस्क रोस ब्लूम्स कहता है अगर आप फोरेस्ट में जाएंगे आप जंगल में तो भाप बता रहा है जिस एरिया में रहता होगा इंग अपने पैदा हुआ थ अब पर जंगल में जो मस्क का फ्लार है इसकी जो खुश्बू हो पूरेजगल में चलक गई हो ऐसा उसको feel होता है अब आगे बोलता है वो and such too is the grandeur of the dooms we have imagined for the mighty dead grandeur मतलब होता है greatness, doom मतलब एक तरिये से death है ठीक है, destruction को बोलते हैं अब यहाँ पर किसकी बात कर रहा है जब यहाँ पर बात कर रहा है जब यह लाइन बोल रहा है the mighty dead तो mighty dead कौन है किसके लिए यूस किया गया है यहाँ पर बात कर रहा है उन लोगों की उन soldiers की जिन्होंने अपनी country को बचाते हुए अपनी life को sacrifice किया है, ठीक है क्योंकि obviously soldiers हमारे लिए बहुत कुछ sacrifice करते हैं, ठीक है they are great people, तो उनकी बात कर रहा है उन soldiers की जिन्होंने अपनी country को बचाते हुए अपनी life को sacrifice किया है तो एक तरीके सब यहाँ पर जोसकी beauty की definition है वो उसको यहाँ पर broaden कर रहा है उसमें वो soldiers को भी लेके आ रहा है, इंक्लूड कर रहा है ठीक है, फिर वो कहता है all lovely tales that we have heard or heard अब यहाँ पर मतलब क्या है इसका वो ही, जो मैंने अपको बताया है कि जो हमने, हमने जो tales मतलब किस से ठीक है तो हमने किस से सुने है भादरों के, जवानों के, जिन्होंने हमार लिए अपनी life को sacrifice किया है तो उसको भी वो फिर वो beauty की डेफिनेशन में इंक्यूट करता है जैसे मन अपको होता है फिर फाइली यह बूलता है पोईट अन एंड्लस फाउंडेशन ओफ इम्मोर्टल ड्रिंक पोरिंग अंटु उस फॉम्दा हैविन्स ब्रिंक अंटु का मतलब होता है और ढर द्रिंक का मतलब होता है एज किसी चीज़ का किनारा ठीक है तो वो कह रहा है कि एक इंपॉटल ड्रिंक गिर रहा है ठीक है इंपॉर्टल ड्रिंक किस के वारे बात कर रहा है इंपॉनल बल् Gespr़्ट मतलब होता है कución energy जो खतम नहीं होती एक तरीके से gift है ये ठीक है हमें जो मिला हुआ है और ये हमेशा आता रहेगा एक drink के immortal drink के form में ठीक है कभी ना खतम होने वाला है ये drink है beauty का जो हमेशा इस दुनिया में रहेगा pouring unto us from the heaven's brink मतलब जो heaven है heaven से ये जो drink है beauty का drink ये गिरता हुआ हम तक आ रहा है और ये हमेशा आता रहेगा क्योंकि ये immortal है कभी खतम नहीं हो सकता यहाँ पर ये poem खतम होती है I hope ये poem आपको अच्छी लगी होगी अगर ये poem आपको अच्छी लगी है तो kindly इस वीडियो को like करें और सब कसा शेयर जरू कर दीजगा heaven eyes day bye bye take care